अस्सलाम वालेकुम, welcome to Haffsay vlogs। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बना रहे हैं masarchawal। उसके लिए पहले हमने लहसुन अदरक लेना है और साथ में दो टमाटर लेने हैं। लहसुन अदरक वन टेबल स्पून की जितना आप ले सकते हैं और दो टमाटर। अब हमने प्रेशर लिया है, उसमें डेढ़ पाव मसर डाल दिए हैं वॉश करके। अब इसमें हम दो टमाटर जो हमने लिए थे उसको कूट के हमने ऐड कर दिए हैं और इसमें अब हम मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले हमने हाफ़ टी स्पून हल्दी ली है, वन टेबल स्पून लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा, वन टेबल स्पून नमक, एक भरी इलायची, पाँच से छः काली मिर्चें और दालचीनी का टुकड़ा, वन टेबल स्पून दादरा मिर्च और पाँच से छः साबुत हरी मिर्चें कटिंग करके, वन से टू टेबल स्पून सूखा धनिया। अब इसमें हम पाँच से छः गिलास पानी ऐड करेंगे। साथ में इसको अब हम प्रेशर लगा देंगे पच्चीस से तीस मिनट। आप आधा घंटा भी लगा सकते हैं, पानी आपने ज़्यादा ऐड करना है because इसको आधा घंटा प्रेशर लगेगा। पंद्रह मिनट हमने चावल को भिगो दिया था पानी में। अब इसको हम बॉईल कर लेंगे। सो, उसके लिए पहले आपने एक पतीली लेनी है, उसमें हमने पाँच गिलास पानी ऐड किया है। उसमें हम वन टेबलस्पून नमक ऐड कर देंगे और थोड़ा सा ऑयल और हाफ टी स्पून ज़ीरा। rice हमने तीन ग्लास लिए थे इसलिए पाँच ग्लास पानी ऐड किए हैं। अब इसको बॉयल आने देंगे। सो, हाँ जी, बॉयल आ गया है। rice हमने ऐड कर दिए थे। बॉयल आने के बाद rice ऐड कर देते हैं और ये पानी जब सूखेगा इसको दम लगाएंगे। सो हाँ जी, पानी सूख गया था, ये देख सकते हैं। अब इसको हम दम पे लगा देंगे और दम ऐसे नहीं लगाना, आपने पहले नीचे इसके वो रखना है तवा और फिर उसको हल्की आंच पे दम लगाएंगे ऐसे। पहले एक आपने तवा ले लेना है और उसके बाद आपने इसको ऊपर पतीली रख देनी है और हल्की आंच पे लगाना है। मसर हो गए थे। अब इसको हम तड़का लगाएंगे मसर को। पहले हमने एक फ्राई पैन लेना है, उसमें कुकिंग ऑयल ऐड करना है और लहसुन अदरक का हमने पेस्ट बना लिया था कूट के। और अब इसको हम हल्का सा ब्राउन होने देंगे। ब्राउन होने के बाद हम मसर को तड़का लगा लेंगे। तब तक मसर भी हमारे रेडी हो जाएंगे, I mean pressure से। प्रेशर ओपन करने के बाद वन टेबल स्पून गरम मसाला और लहसुन अदरक हमारा ब्राउन हो गया था। अब इसमें हम ऐड कर देंगे लहसुन अदरक और इस तरह आप तड़का लगा सकते हैं। बहुत इजी है, आप सब देख सकते हैं। इस तरह आप इसको तड़का लगा सकते हैं। और फाइनल लुक आपके साथ मैं अभी शेयर करूंगी। rice भी हमारे रेडी होने वाले हैं तब तक, और then आपको फाइनल लुक इसके साथ शेयर करूंगी आपके साथ।
सो हाँ जी, मेरे प्यारे से व्यूअर्स, masarchawal रेडी हैं। बहुत ही यमी है और बहुत ही इजी रेसिपी है। आप सब भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको भी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही मज़े मज़े की recipes और व्लॉग्स देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe करें, बेल आइकन को क्लिक करें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।